तो हेलो दोस्त, welcome to my YouTube channel topic health D. बहुत सारे लोगों का मानना, जानते हैं क्या, बहुत सारे लोगों का मानना यह होता है कि सबसे ताकतवर दूध है और बहुत सारे लोगों का मानना यह होता है कि सबसे ताकतवर घी है। तो अगर आपके मन में क्या है कि सबसे ताकतवर क्या है, दूध या घी, तो कमेंट में जवाब आपको देना जरूर है दोस्त, जवाब जरूर दीजिएगा। आपका ये भाई दिनेश इंतजार करेगा आपके कमेंट का कि सबसे ताकतवर क्या है। वैसे तो फिलहाल में मैं बता ही दूंगा कि है क्या, दूध और घी में फर्क क्या है, क्योंकि जानना बेहद जरूरी है हमें कि घी पावरफुल या दूध, घी पावरफुल या दूध, ये बहुत जरूरी है दोस्त। बहुत सारे लोगों के मन में कंफ्यूजन होते हैं, मैं खाना शुरू करूं अगर डाइट में तो कौन सी डाइट शुरू करूं जिससे कि मेरा वेट गेन हो, ताकतवर हो, एनर्जी आए, Viryavan हो जाऊं। मेरी बात ध्यान से सुनना दोस्त, मैं कहना क्या चाहता हूं। क्या कभी आपने सोचा है कि अगर दूध ना होता तो घी नहीं होता, है ना? अगर दूध ना होता दुनिया में, इस धरती पर, तो क्या घी होना संभव था दुनिया में? घी ऐसा हो पाता? नहीं हो पाता ना। तो आगे बढ़ते हैं दोस्त, इसके बारे में और बातें हम जिक्र करेंगे, आज पूरा खोल के ही बात करेंगे यार कि घी और दूध, दूध वर्सेस घी, बहुत माइंड ब्लोइंग टॉपिक लेके आया हूं आप लोगों के लिए, तो बने रहिएगा इस वीडियो पे, ठीक है। ऐसे बहुत कम, बहुत कुछ डाउट आपके मन में चलेगा क्योंकि ये नेचर है, बहुत सारे डाउट चलेंगे दूध को लेकर, घी को लेकर, दूध को लेकर, घी के लेकर, बहुत सारे डाउट चलेंगे क्योंकि ये नेचर है और नेचर को समझना आसान नहीं है, क्योंकि नेचर जो है, नेचर चीज हर कोई नहीं समझता, साइंस नहीं समझ सकता यार इसको। नेचर की चीजों को साइंस नहीं समझ पा रहा है तो हम इंसान कैसे समझ सकते हैं। बस वही चीज जो पुरानी बुकों में लिखा गया है, बड़े बड़े महर्षि वाल्मीकि ने उसका जिक्र किया है, बड़े बड़े ऋषि मुनियों ने उसका जिक्र किया, जो चीज लिख के चले गए हमें उस पर भी विश्वास करना होगा। स्ट्रॉन्ग हृदय बुक जो है वाग्भट ऋषि के द्वारा लिखी गई है, उसमें लिखी गई बातें हंड्रेड परसेंट भी सच नहीं है, ये मैं मानता हूं। कितने लोग नहीं मानते हैं वो भी अपना राय कमेंट में दीजिएगा। तो मैं बात यही करने वाला हूं दोस्त, ध्यान से सुनो। देखो दोस्त, दूध जो है ना, उसमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, एनर्जी भरपूर मात्रा में मिलेगी दूध में, तो लेकिन आपको ताकतवर नहीं बना पाएगी यार। अगर आप ये सोचते हो कि दूध पीऊंगा, मां कसम ताकतवर हो जाऊंगा, दूध में कार्बोहाइड्रेट मिलता है, प्रोटीन भी मिलता है, कैल्शियम भी आपको मिल जाएगा, हर चीज मिल जाएगा, लेकिन ताकतवर आपको नहीं बना पाएगी। आप लोग बोलोगे क्यों दोस्त? देखो दोस्त, दूध में फैट होता है, फैट जो आपका वेट गेन, ताकतवर होना और फैट को गेन करना ये दूसरी चीज होती है। ताकतवर अलग चीज होता है, फैट होना अलग चीज होता है। अब मैं बताऊंगा इसके आगे। घी जो होता है तो घी के बारे में ध्यान से सुनना। घी जो होता है गर्म होता है, हर इंसान इसको हजम नहीं कर सकता आसानी से। घी को हजम करना आसान नहीं है। अगर कोई ये सोचता है मैं घी को बहुत आसान तरीके से हजम कर सकता हूं, तो बिल्कुल घी को आसान तरीके से हजम करना आसान नहीं है दोस्त। इससे वही व्यक्ति हजम कर सकता है जिसकी पाचन शक्ति, जठराग्नि बहुत शानदार होगी। तो पाचन शक्ति और जठराग्नि को अगर आप मजबूत करना चाहते हो, आप चाहते हो कि आपका भी पाचन शक्ति ऐसा हो कि घी क्या यार कोई भी चीज़ आप खा के हजम कर दो, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, जाकर वो वीडियो देख लेना दोस्त। आपका पाचन शक्ति भी घोड़े से ज़्यादा मजबूत हो जाएगा, घोड़े से भी ज़्यादा मजबूत हो जाएगा आपका पाचन शक्ति। ऐसी चीज़ हो जाएगी कि आप बोलोगे यार चने भी खाओगे ना तो भी हजम हो जाएगा। घोड़ा चना ही खाता है, आप लोग जानते होंगे। तो घोड़े की तरह अगर पाचन शक्ति चाहते हो तो वीडियो पे बने रहिए, मैं आगे और बात करूंगा दोस्त। देखो दोस्त, अगर आप घी खाते हो तो घी में आपको दो चार चीजें ऐसी मिल जाएंगी जो कमाल की बेशुमार लगेगी यार। आप बोलोगे यार वाह मैचिंग, इतना शानदार लगे, जैसे कि आपका स्किन लाइट होगा। स्किन लाइट होना अलग बात है, स्किन को प्रोफेशनलिटी तरीके से, जैसे स्किन को बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि स्किन पे दाग धब्बे ना हो, ठीक ठाक रहे स्किन और स्किन में कोई प्रॉब्लम्स ना हो, झइयां वइयां ना हो। लेकिन अगर लाइट होना, जैसे स्किन पे कभी आपको कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगी, आपका स्किन हमेशा चमकेगा यार, चांद की तरह एकदम खूबसूरत दिखेगा, स्किन एकदम लाइट होगी अगर घी का सेवन आप करते हो तो। अगर इसके आगे दोस्त ताकतवर होने के लिए बहुत सारी चीज़ आप यूज करते हो, बहुत सारी चीज़ खाते हो। कभी कभी बहुत सारे लोग सुबह में क्या करते हैं, मॉर्निंग में चना ये वो बहुत सारी चीज़ अच्छी चीज़ें हैं, खाना चाहिए, लेकिन घी को कम मत समझना। अगर आप घी को हजम कर सकते हो, पचा सकते हो, तो घी आपके शरीर में ताकत का खजाना भर देगी, आपको Viryavan बना देगी दोस्त। Viryavan होने का सबसे गहरा राज घी का है। अगर आप घी को खाने का तरीका जान गए, घी को खाने का हजम करने का तरीका जान गए, तो आपकी पाचन शक्ति एकदम शानदार तो हो ही जाएगी दोस्त। धीरे धीरे वो मैनेज कर लेगा, Viryavan भी आप बहुत शानदार तरीके से हो जाओगे। तो पर हमें ध्यान ये देना है, अगर आपको शरीर में ताकत चाहिए, Viryavan होना है, स्किन को लाइट करना है, तो पहले आपको केयर करना होगा पाचन शक्ति पर। अगर पाचन शक्ति आपकी सही होगी तो ऑटोमेटिक आप घी को हजम कर सकते हो। और दूध की बात करें दोस्त, अगर आपको कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, कैल्शियम ऐसी सारी चीजें चाहिए तो आप दूध का सेवन कीजिए, फैट भी मिलेगा, थोड़ा आप मोटे हो जाओगे, ऐसा नहीं ताकतवर हो जाओगे, मोटे जरूर होगे। मैं ये नहीं कहता कि दूध में बिल्कुल ताकत का स्रोत नहीं है, लेकिन घी की अपेक्षा नहीं है। बहुत सारे लोगों को आप देखते होंगे जब वो दूध पीते हैं इसे, तो ऊपर की जो मलाई होती है, मक्खन, वही तो सारी चीजें होती है और उसी को लोग उठा के फेंक देते हैं, उसको खाना नहीं चाहते। तो सबसे ताकतवर होता है घी, दूध से भी कहीं ज्यादा। तो घी का सेवन करिए दोस्त, आप माइंड ब्लोइंग तरीके से अपनी चीज को, अपनी चीजों को, बहुत सारी चीज़ों को, अंदर की जो टूटी फूटी हुई चीज़ें उसको आप डेवलप कर सकते हो। तो है ना माइंड ब्लोइंग। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है और आप चाहते हो कि आपको कुछ इसी तरीके से अच्छे अच्छे हेल्थ संबंधित टिप्स मिले तो वीडियो पे लाइक कर देना दोस्त। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बगल में लाइक घंटी होगी उसे जरूर प्रेस कर लेना। और अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो इंस्टाग्राम यूजर नेम ये है डी के हेल्थ ग्यारह, जाके आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। तब तक मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो को लेकर, तब तक के लिए।